दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे घर या किसी भी building स्ट्रक्चर में कॉलम कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। यह हमारे घर के सुपर स्ट्रक्चर का लोड सब स्ट्रक्चर तक ट्रांसफर करने का काम करते हैं। इसलिए आपको घर बनाते समय कॉलम पर खास ध्यान देना होता है। इनका प्रॉपर साइज रखना होता है, इनमें प्रॉपर सरिया डालना होता है, कॉलम के लिए एक अच्छी क्वालिटी का मटेरियल यूज करना होता है और सबसे बड़ी बात कि हमें दो कॉलम के बीच की दूरी का खास ध्यान रखना होता है, कहीं ये ज्यादा ना हो जाए। और ज्यादातर लोग अधूरी जानकारी के कारण मकान बनाते समय बहुत सी ऐसी गलतियां कर बैठते हैं जिसका खामियाजा उन्हें जिंदगी भर भुगतना पड़ता है। तो जो लोग अपना मकान बनवाने वाले हैं या बनवाने जा रहे हैं वो इस वीडियो को जरूर देख लें, क्योंकि आज मैं आपको मकान के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट बातें बताने जा रहा हूं कि दो कॉलम के बीच का maximum distance कितना होना चाहिए, यानी कि एक कॉलम से दूसरे कॉलम के बीच की दूरी क्या रखनी चाहिए residential building के लिए। इसके साथ साथ मैं कॉलम के बारे में G+3 यानी कि चार मंजिला घर तक के लिए मैं आपको कंप्लीट जानकारी दूंगा कि कॉलम का साइज क्या होना चाहिए, कितना मंजिला घर के लिए कितना रखना है। दूसरा मैं ये भी क्लियर करूंगा कि किस साइज के कॉलम में कितना मोटा सरिया रहेगा और कितने नंबर ऑफ बार रहेंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वीडियो पूरी देखना, जानकारी पूरी लेकर जाइएगा। और वीडियो देखने के बाद अगर आपको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलिएगा। ओके फ्रेंड्स, तो फिर चलिए समय को बचाते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले अगर हम दो कॉलम के बीच की दूरी की बात करें कि दो कॉलम के बीच ज्यादा से ज्यादा कितनी दूरी रखनी चाहिए, तो एक नॉर्मल residential building में G+3 स्टोरी यानी कि चार मंजिला मकान तक के लिए आपको दो कॉलम के बीच का डिस्टेंस चार से पांच मीटर के अंदर ही रखना है, यानी कि अगर फीट में देखें तो तेरह से सोलह फीट तक। इससे ज्यादा दूरी आपको दो कॉलम के बीच में नहीं रखनी है, नहीं तो आप पूरी जिंदगी अपने मकान में क्रैक से परेशान रहेंगे। हाँ, ये डिस्टेंस हाई राइज और कमर्शियल building में बढ़ाया जा सकता है पोस्ट टेंशनिंग मेथड के द्वारा, पर क्योंकि यहां हम रेजिडेंशियल मकान की बात कर रहे हैं तो चार मंजिला तक के मकान में दो कॉलम के बीच का maximum distance पांच मीटर से ज्यादा नहीं रखना है या सोलह फीट से ज्यादा। आइए अब मैं आपको यह भी बता देता हूं कि आप अगर ग्राउंड फ्लोर, एक मंजिला, दो मंजिला, तीन मंजिला और चार मंजिला तक घर बना रहे हैं तो आपके कॉलम का क्या साइज रहेगा और इसमें सरिया क्या साइज का देना है। पर यह सब डिटेल जानने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप सिविल इंजीनियरिंग कॉन्सेप्ट को और ज्यादा डेप्थ में जानना चाहते हैं, प्रैक्टिकल तरीके से समझना चाहते हैं, तो civil field design consultant and trainer आपके लिए एक कॉम्बो कोर्स लेकर आया है, जिसमें पहले निन्यानवे स्टूडेंट के लिए मेगा डिस्काउंट भी दिया जा रहा है, जिसमें आप ये तीनों कंप्लीट कोर्स एक ही प्राइस में सीख सकते हैं। इस कॉम्बो कोर्स में आप एकदम डेप्थ में कंप्लीट building design करना सीखेंगे, कंप्लीट फाउंडेशन को डिजाइन करना सीखेंगे सेफ सॉफ्टवेयर के साथ, including raft and pile cap design, और आरसीडीसी यूज करके कंप्लीट स्ट्रक्चर डिटेलिंग करना सीखेंगे।
तो वैसे तो इस कोर्स की रेगुलर फीस तीन हजार रुपये है, पर जैसा मैंने बताया पहले निन्यानवे स्टूडेंट के लिए यह कोर्स सिर्फ नौ सौ निन्यानवे रुपये में है। इसके साथ साथ आपको कुछ बोनस कोर्सेज भी मिलेंगे, जिसमें आपको स्लैब, बीम, कॉलम और फुटिंग की detailing, ETABS and Excel sheet भी प्रोवाइड की जाएंगी। आपको इन सभी कोर्स का लाइफ टाइम एक्सेस मिलेगा सर्टिफिकेट के साथ, और यह कोर्स बोथ हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है। आप अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जल्दी से जाइए और इस ऑफर का लाभ उठाएं। परचेज लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया गया है। आइए अब हम देख लेते हैं कि अप टू G+3 यानी कि चार मंजिला तक के मकान के लिए हमें कॉलम का क्या साइज रखना है और इसमें सरिया क्या देना है। तो सबसे पहले हम सिर्फ ग्राउंड फ्लोर की बात करते हैं कि अगर आप सिर्फ ग्राउंड फ्लोर बना रहे हैं तो दो कॉलम के बीच का डिस्टेंस तो आपका तेरह से सोलह फीट तक ही होना चाहिए, और कॉलम का साइज रखना है नौ इंच बाय नौ इंच का, यानी कि दो सौ तीस बाय दो सौ तीस एम एम का, और मीटर में देखें तो zero point two three by zero point two three metre का। नौ इंच बाय नौ इंच से कम आपको कॉलम का साइज कभी भी नहीं रखना होता, और इसमें आपको कम से कम चार बार देने हैं बारह एम एम डाया के। बारह एम एम से कम डाया का बार कॉलम में कभी भी यूज नहीं होता है, जिसमें जो स्टीरअप्स यानी कि रिंग रहेगी वो आठ एम एम के सरिये की बनेगी, जो डेढ़ सौ M M centre to centre spacing पर रहेगी। सेकंड, अगर आप G+1 यानी कि दो मंजिला घर बना रहे हैं तो फिर आपके कॉलम का साइज तो रहेगा नौ इंच बाय बारह इंच का, यानी कि दो सौ तीस बाय तीन सौ एम एम का, और इसमें चार के जगह छह बार आ जाएंगे बारह एम एम के ही, और स्टीरअप सेम रहेगी आठ एम एम की डेढ़ सौ M M centre to centre spacing पर। थर्ड, अगर आप G+2 यानी कि तीन मंजिला घर बना रहे हैं तो कॉलम का साइज रखना है बारह इंच बाय बारह इंच का, यानी कि तीन सौ एम एम बाय तीन सौ एम एम का, और सरिया सेम रहेगा छह बार बारह एम एम के, बस यहाँ पर कॉलम का साइज बढ़ जाएगा। और फोर्थ, अगर आप G+3 यानी कि चार मंजिला घर बना रहे हैं तो कॉलम का साइज तो रखना है बारह इंच बाय चौदह इंच का, यानी कि तीन सौ बाय साढ़े तीन सौ एम एम का, और इसमें चार बार तो रहेंगे सोलह एम एम डाया के और दो बार रहेंगे बारह एम एम के कम से कम, और जो रिंग रहेगी उसका डाया आठ एम एम की जगह दस एम एम रहेगा, और स्पेसिंग सेम रहेगी डेढ़ सौ एम एम यानी कि छह इंच सेंटर टू सेंटर पर। ओके फ्रेंड्स, और अगर आप अपने घर की टू डी और थ्री डी प्लानिंग और स्ट्रक्चरल ड्राइंग्स बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम बहुत ही रीजनेबल प्राइस में आपको ये सभी चीजें प्रोवाइड करते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने अपना व्हाट्सअप नंबर डाल दिया है, आप डायरेक्ट उस पर हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं अपना प्लॉट साइज लिखकर। ओके फ्रेंड्स, तो कभी भी मकान बनाते समय आपको इन सभी बातों का ध्यान रखना है और दो कॉलम के बीच की दूरी सोलह फीट से ज्यादा नहीं रखनी है। तो आई होप कि दी गई जानकारी आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगी और आपको अपना ड्रीम हाउस बनाने में मदद करेगी। अगर फिर भी आपकी कोई समस्या है तो आप हमें डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर, आपको रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। और इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप हमारी वेबसाइट www.myengineeringsupport.com पर विजिट करके ऊपर टॉप में आपको गेट पीडीएफ का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको सभी वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ मिल जाएंगी, आप वहां से इजीली इन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। So friends, see you in the next video lecture. और वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद guys. Thanks for watching and have a nice day.